Hi friends, मैं parvinder khari. फ्रेंड्स, अभी कुछ दिनों पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी। टॉपिक क्या था कि साइंटिस्ट भी कभी कभार गलत हो जाया करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की जो हमारी वीडियो है ये उसी गलतियों की एक और सीरीज़ है, you can say that part two. तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं 19वीं शताब्दी के एक बहुत ही पॉपुलर वर्ड या पॉपुलर टेक्नोलॉजी Phrenology को, जिसे आज की डेट में तो कम से कम एक pseudoscience ही माना जाता है। फ्रेंड्स, इसमें दावा किया जाता है कि किसी भी व्यक्ति की personality, temperament, behaviour उसके सिर के size से पता लगाया जा सकता है। फ्रेंड्स, अगर मैं आपको एक मूवी याद दिलाऊं, जेंगो अनचेन्ड, फ्रेंड्स उसमें जो टाइटेनिक में हीरो था उसमें वो विलन है एक्चुअल में, और हीरो इसमें एक काला मतलब हबसी है। तो उसमें एक सीन के अंदर लियोनार्डो डिकैप्रियो उसके सिर पर हथौड़ा रखते हुए बोलता है कि मैं तेरे सिर पर हथौड़ा मारकर देखता हूँ तो तेरे सर की शेप कुछ इस अंदाज में होगी। तो वहां पर Phrenology कॉन्सेप्ट को यूज किया गया था, इतनी popular थी ये Phrenology विधि। लेकिन ये बात तो क्लियर है कि शुरुआत में Phrenology बिल्कुल फेक research पर आधारित थी। वैसे देखा जाए तो बिल्कुल क्लियर उस समय की जो कट्टर वाइटिश सुप्रीमेसी थी ना, उसको जस्टिफाई करने के लिए बनाई गई। इस बात का बहुत शुक्र हुआ कि Phrenology को बहुत थोड़े समय के लिए गंभीर माना गया। उसके बाद ये बिल्कुल कूड़े की टोकरी में फेंक दी गई ये वाली टेक्नोलॉजी। फ्रेंड्स, ऐसी ही एक दूसरी खोज थी Piltdown Man. Piltdown Man या मैं कहूँ Piltdown Man skull, ये खोपड़ी है जिसका discussion 1912 में शुरू हुआ। उस समय Charles Dawson नाम के एक archaeologist ने human evolution के missing link की खोपड़ी खोजने का दावा किया। उन्होंने कहा कि जिस तरह से एवोल्यूशन हुआ तो हमारे पूर्वज या जो भी एक सीरीज चले आ रहे थे उसमें एक missing link था, उसका नाम उन्होंने Piltdown Man दिया। आम जनता ने इसे मानव जाति के खोए हुए पूर्वज के रूप में स्वीकार भी कर लिया। बाद में पता लगा कि ये पिल्टडाउन स्कल वास्तव में एक मिडिल एज ह्यूमन की कपाल यानी कि खोपड़ी थी जिसमें ओरंगुटान के जबड़े को जोड़ दिया गया था। फ्रेंड्स, आज की डेट में अगर हम बात करें तो Piltdown Man को साइंटिफिक हिस्ट्री की सबसे बड़ी धोखाधड़ी माना जाता है और Charles Dawson को एक धोखेबाज के रूप में याद किया जाता है। फ्रेंड्स, सबसे ज़्यादा कौतूहल का विषय तो पृथ्वी या इस ब्रह्मांड की उम्र को लेकर ही रहा है, स्पेशली पृथ्वी को, क्योंकि धरती इंसानों को सबसे पहले समझ में आई। अब अलग-अलग समय में वैज्ञानिकों ने, दार्शनिकों ने पृथ्वी की अलग-अलग उम्र दी।
सही जो अनुमान जब लगाने, मतलब साइंटिफिक स्टडीज पर जो अनुमान लगाने शुरू किए गए वो 1700 के आसपास शुरू हो चुके थे, 16वीं शताब्दी में कह सकते हैं। इनफैक्ट 1710 के आसपास Georges-Louis Leclerc नाम के एक फ्रांसीसी साइंटिस्ट हुए, उन्होंने अनुमान लगाया कि पृथ्वी मोटा मोटी पिछहत्तर हजार साल पुरानी है। लेकिन थोड़े ही दिनों बाद और साइंटिस्ट आए, उन्होंने कहा कि नहीं, इसकी उम्र बढ़ती रही, बढ़ती रही और बढ़ते बढ़ते ये 100 मिलियन ईयर्स हो गया है। और ये 100 मिलियन ईयर्स का जो अनुमान है वो Charles Darwin ने लगाया। लेकिन Lord Kelvin ने अनुमान लगाया जो थोड़ा नज़दीक भी है कि पृथ्वी 400 मिलियन ईयर्स कम से कम पुरानी है। लेकिन ये अंदाज़ा भी गलत निकला। आज माना जाता है कि पृथ्वी लगभग 4.5 अरब वर्ष पुरानी है। फ्रेंड्स, क्या कभी आपने सोचा है कि जब कोई छोटा बच्चा पैदा होता है तो कौन उसको हंसना, रो, रोने के लिए हम जस्टिफाई कर सकते हैं कि क्योंकि बच्चा जब होता है तो पहली बार ऑक्सीजन लेता है, तो ज़्यादा ऑक्सीजन लेने के लिए रोना उसके लिए आसान होता है, रोने से आसानी से ऑक्सीजन ली जा सकती है। लेकिन हंसता किस वजह से? या फिर जो बच्चे के इमोशंस हैं जो उसने अभी तक सीखे नहीं, वो उसमें कहाँ से आए? लेकिन सदा से ऐसा नहीं था। ब्लैंक स्लेट थ्योरी, अपने समय के जाने माने इंग्लिश फिलोसोफर John Locke, उन्होंने थियोरी दी टेबुलर रासा या the blank slate theory. इस सिद्धांत में क्या था कि मनुष्य जन्मजात प्रवृत्ति से विचारहीन पैदा होते हैं, मतलब उनके पास अपने कोई थॉट्स नहीं होते, जो कुछ भी वो सीखते हैं वो बाहरी प्रभाव से सीखते हैं। बेसिकली उस समय पर देखा जाए जो नेचर वर्सेस नर्चर का जो आर्ग्यूमेंट है, ये थियोरी पूरी तरह से नर्चर थ्योरी को डिफेंस में रखता है। लेकिन आज की मॉडर्न जियोलॉजी में इस बात से सभी लोग सहमत है कि कुछ प्रवृत्तियां जन्मजात वास्तव में हमारे ब्रेन में बाय डिफॉल्ट सेटिंग्स के साथ आती हैं, जैसे कि personality ट्रेट्स, गुण जो जेनेटिकल रूप से पास ऑन होते हैं। वेल फ्रेंड्स, एक बात तो आप लोगों को यहाँ क्लियर हो गई होगी कि कुछ वैज्ञानिक कभी कभार गलतियां कर देते हैं, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो जानबूझकर करते हैं इन कामों को, जैसे वो Piltdown Man वाले, क्या नाम था उनका, Charles Dawson. इसी तरह से आपने पिछले साल देखा होगा कि मैक्सिको के महानुभाव है, उन्होंने दावा किया है, कोई एक अजीब सा उन्होंने स्ट्रक्चर दिखाया है कि ये एलियन की डेड बॉडी है। अब मैं उनसे अगर पूछूं तो पृथ्वी पर जो जैव विविधता है, मतलब लाइफ के जितने फॉर्म्स हैं, कई बार तो देखकर बिल्कुल अलग-अलग तरह की लाइफ लगती है कि आपस में कनेक्शन ही नहीं होगा, लेकिन मॉडर्न टेक्नोलॉजी से हम जानते हैं कि कनेक्शन है। अब पता नहीं उन्हें एलियन ह्यूमंस जैसे ही क्यों नजर आते हैं।
क्यों नहीं वे किसी और शेप और साइजेस में आ सकते हैं? उनके दो पैर, दो हाथ, एक सर, दो आंख ही क्यों होते हैं? खैर जो भी हो, इस तरह की गलतियां पकड़ी भी जाती रही हैं और पकड़ी जाती रहेंगी गलतियां, ठीक है, हो जाती हैं साइंटिस्ट से, लेकिन जानबूझ करके ये गलती तो गुनाह है। खैर फ्रेंड्स, जो भी हो, मुझे उम्मीद है आज की मेरी छोटी सी प्रेजेंटेशन आप सभी लोगों को जरूर पसंद आई होगी। तो आप लोग वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे यूट्यूब चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.